हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी को हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को online counter ticket cancellation rules या नियम के बारे में बात करने वाला हूं। जैसे कि मेरे एक सब्सक्राइबर है जिनका काउंटर टिकट ऑनलाइन कैंसिल तो हो चुका है, वो खुद से अपने फ़ोन से कैंसिल कर चुके हैं, लेकिन जब वो पेमेंट रिफ़ंड लेने के लिए रेलवे काउंटर पर गए तो उन्हें पेमेंट रिफ़ंड करने से मना कर दिया गया। जी हाँ दोस्तों, रेलवे टिकटिंग क्लर्क ने उन्हें पैसे देने से मना कर दिया, क्योंकि वो ऑनलाइन काउंटर टिकट कैंसिल करने के बाद वो काउंटर पर 2-3 दिन बाद गए थे, इसीलिए उन्हें उनका रिफ़ंड अमाउंट नहीं मिला। क्योंकि रेलवे के नियम के अनुसार अगर आप अपना ऑनलाइन काउंटर टिकट, चाहे वो वेटिंग लिस्ट, RAC या कंफर्म टिकट क्यों ना हो, ऑनलाइन कैंसिल करते हैं तो 24 घंटा के अंदर आपको रेलवे काउंटर पर जाना होगा, तब आपको रिफंडेबल अमाउंट आपको मिलेगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये कैंसिल टिकट है जिसका रिफंडेबल अमाउंट पैसेंजर को नहीं मिला है। इस टिकट को ऑनलाइन कैंसिल किया गया है। एक छोटी सी गलती के कारण अक्सर ऐसी गलतियां सभी करते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि टिकट तो कैंसिल हो चुका है, बैलेंस भी रिफंड शो हो ही रहा है, तो काउंटर पर जाकर कभी भी अपना अमाउंट रिफंड ले लेंगे। तो नहीं दोस्तों, अब जो हुआ सो हुआ, लेकिन अब जानकारी के हिसाब से आपको बता दूं कि अब ऐसा गलती ना करें, क्योंकि रेलवे जानबूझकर ऐसा करता है कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। इसीलिए दोस्तों ऐसा गलती कभी भी भूल कर भी ना करें, इसमें रेलवे को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप ऐसी गलती ना करें, आप सभी अपनी हक का पैसा रेलवे से ज़रूर लें। मैं आप सभी को फिर से एक बार बता देता हूं कि ऑनलाइन काउंटर टिकट कैंसिल करने के बाद रेलवे काउंटर पर 24 घंटा के अंदर अपना रिफंडेबल अमाउंट जाकर ले लें। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं आशा करता हूं कि आप सभी को हमारा ये जानकारी काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारा अगला हेल्पफुल वीडियो आप तक पहुँच सके।